जय हिंद दोस्तों, आप सभी का इन्वेस्टिंग क्लब से चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि Fundamental Investment जो है वह क्या होती है। दोस्तों, आज के समय में अगर आप शेयर मार्केट में निवेश करते हैं तो इसके लिए सबसे बड़ी समस्या आती है शेयर मार्केट में सही शेयर का चुनाव। जैसे कि हमारे देश में ही 6000 से ज़्यादा कंपनियां जो है वह बीएसई और एनएसई पर जो है वह लिस्टेड है। मेरे ख्याल से यह आंकड़ा जो है वह 7000 के आसपास जो है वह होगा। और इसमें सबसे बड़ी समस्या यह आती है कि इसमें से 90% शेयर जो है वह ऐसे हैं जिसमें सिर्फ लोगों को निवेश करके नुकसान होता है और 10% ही शेयर ऐसे हैं जिसमें जो है निवेश किया जा सकता है। लेकिन अगर इन 10% शेयरों को भी देखेंगे तो यह करीबन हज़ार के आसपास जो है वह हो जाती है। और इनमें से सही शेयर का चुनाव अगर आप नहीं करते हैं तो आपको शेयर मार्केट में बड़ा नुकसान जो है वह हो सकता है। इसी समस्या को सुलझाने के लिए लोग जो है तरह तरह के तरीक़ों का जो है वह उपयोग करते हैं। इनमें से कुछ लोग Fundamental Investment को अपनाते हैं और कुछ लोग जो है वह टेक्निकल एनालिसिस को अपनाते हैं। टेक्निकल एनालिसिस में चार्ट के माध्यम से और इंडिकेटर के माध्यम से किसी शेयर में निवेश करना चाहिए या नहीं निवेश करना चाहिए उसके बारे में पता करते हैं। लेकिन सभी चीज़ों पर जो है वह टेक्निकल एनालिसिस जो है वह अप्लाई नहीं होता, क्योंकि टेक्निकल एनालिसिस के लिए सबसे ज़रूरी टूल होता है वह है वॉल्यूम। अगर किसी शेयर पर वॉल्यूम नहीं है तो आप उस पर जो है सही टेक्निकल एनालिसिस करके फ़ायदा जो है वह नहीं कमा सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि फंडामेंटल एनालिसिस जो है वह क्या होता है। दोस्तों, अगर आप किसी कंपनी के बिजनेस वित्तीय स्थिति को देखकर कंपनी अभी क्या कर रही है, कंपनी भविष्य में क्या करने वाली है और जो भी मैक्रो फैक्टर है, इन सभी चीज़ों को मिला करके एनालिसिस करके जब किसी शेयर पर निवेश करते हैं तो हम उसे फंडामेंटल एनालिसिस जो है वह कहते हैं। इसमें कंपनी के तिमाही दर तिमाही रिजल्ट को जो है वह देखा जाता है। इस पर भी दो तरह के होते हैं। एक होता है जब आप बैलेंस शीट और डाटा को देखकर जो है वह एनालिसिस करते हैं, और दूसरा होता है कंपनी की पास कितनी वैल्यू है, कंपनी आगे किस प्रकार से ग्रोथ कर सकती है, उसको देखकर जब आप निवेश करते हैं तो ये सारी चीज़ें जो है वह फंडामेंटल एनालिसिस पर जो है वह आती है। दोस्तों, फंडामेंटल एनालिसिस की सबसे खास बात यह होती है कि जब आप इस प्रकार का एनालिसिस करते हैं तो आपको जो है काफ़ी नॉइस जो है वह कम हो जाता है, क्योंकि मार्केट पर जो है हर दिन शेयर की कीमत ऊपर और नीचे जो है वह होती रहती है। ऐसे पे एक आम निवेशक के पास इतना समय नहीं रहता है कि वह डे टू डे जो है उसकी प्राइस को देखते रहे। ऐसे में Fundamental Investment ही काम आता है। दोस्तों, आशा करता हूँ आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। और अभी तक आपने अपना डीमैट अकाउंट नहीं खुलवाया तो नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन के माध्यम से अपना डीमैट अकाउंट फ्री में खुलवा सकते हैं।